Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप BODMAS के मेथड से किस तरह से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। आपके पास कोई भी टर्म्स दी गई हो जिसमें आपके साथ चारों साइंस यूज किए गए हों तो आप उसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं। सबसे पहले मैं आपको BODMAS की फुल फॉर्म बता देती हूँ। Bracket of division, multiplication, addition and subtraction. तो जब भी हमारे पास इस तरह की टर्म दी गई होगी तो सबसे पहले हमने यहाँ पर ब्रैकेट को सॉल्व करना है। अगर हमारे पास यहाँ पर ब्रैकेट नहीं है तो हमने उसके बाद डिवीजन के जो डिवाइड का साइन है उसको सॉल्व करना है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले एट को एज it is लिख देंगे, एट प्लस नाइन। अब डिवीजन का साइन जो है वो किन टू टर्म्स के बीच में है, इन दोनों टर्म्स के बीच में है। Twenty divided by five, twenty divided by five equal to four minus three. यहाँ पर हमने डिवाइड को सॉल्व कर लिया है। उसके बाद हमारे पास आ जाता है मल्टीप्लिकेशन। हम मल्टीप्लिकेशन को करेंगे। अब देखेंगे हम किन दो टर्म्स के बीच में मल्टीप्लिकेशन का साइन है, तो हम एज it is eight को यहाँ पर लिख देंगे, एट प्लस नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स आ गया, माइनस थ्री यहाँ पर आ गया। अब हम हमारे पास डिवीजन था, हमने वो कर लिया, हमने मल्टीप्लिकेशन कर लिया। अब हमारे पास आता है एडिशन। अब हम देखेंगे इन दोनों कौन से ऐसी टू टर्म्स हैं जिनके पास एडिशन है, जिनके बीच में ऐड का साइन है। तो हम थर्टी सिक्स प्लस एट, इन दोनों के बीच में जो है ऐड का साइन है, तो हम इन दोनों को प्लस कर लेंगे। थर्टी सिक्स प्लस एट कितने हो गए, फोर्टी फोर हो गए, फोर्टी फोर माइनस थ्री। तो अब हमारे पास लास्ट कौन सा बचता है, सब्ट्रैक्शन बचता है। तो सब्ट्रैक्शन में हमारे इन दोनों के बीच में माइनस का साइन है, forty four minus three forty one, this is our answer. तो हम इसको इस तरह से स्टेप बाय स्टेप करेंगे। इसको स्टेप बाय स्टेप करने से ये बहुत ही इजी हो जाता है, आपको कोई भी टर्म छूट नहीं सकती है। तो ये बहुत ही इजी मेथड है, आप इसको फॉलो करें। तो फ्रेंड्स, अगर मेरी आपको वीडियो अच्छी लगी है, हेल्पफुल लगी है, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करेगा। Thank you, thanks for watching.